Roman Reigns और brock lesnar का मैच summerslam में हो रहा है लास्ट मैन स्टैंडिंग मैच और ये इनकी दुश्मनी का आखिरी चैप्टर है। इससे पहले मैंने दो वीडियोस बनाई है जहां पर मैंने roman reigns और brock lesnar की दुश्मनी के बारे में बताया है। 2015 से लेकर 2022 तक इनकी दुश्मनी कैसी रही है, कौन जीता है, कौन हारा है और इनके बीच कैसे कैसे पंगे हुए हैं। अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज जाके वो वीडियो को जरूर देखिए। और आज हम इस वीडियो में बात करेंगे roman reigns और brock lesnar की दुश्मनी के Final Chapter को। और इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि summerslam 2022 में roman reigns और brock lesnar के मैच में कौन जीतेगा, roman reigns या brock lesnar. तो ये सब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए दोस्तों, अब करते हैं वीडियो को शुरू और जानते हैं कि roman reigns और brock lesnar के Final Chapter में क्या क्या हो सकता है। रेसलमेनिया 38 में brock lesnar को हराने के बाद roman reigns बन गए अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल चैंपियन और उसके बाद roman reigns रॉ में आए और roman reigns ने यह कहा कि मैं चाहता हूं कि मेरे दोनों भाई यानी कि the Usos भी अनडिस्प्यूटेड टैग टीम चैंपियन बने। और उसके बाद the blood line का पंगा शुरू हुआ ड्रू मैकिंटायर, रैंडी ऑर्टन और मैट रिडल के साथ। रेसलमेनिया बैकलैश में इन छहों का मैच हुआ और इस मैच में the blood line ने ड्रू मैकिंटायर, मैट रिडल और रैंडी ऑर्टन को हरा दिया। और उसके बाद फिर स्मैकडाउन में roman reigns ने अपने दोनों भाई यानी कि the Usos को भी बना दिया टैग टीम चैंपियंस। उनकी इस फाइट में रैंडी ऑर्टन इंजर्ड हो गए और आरके ब्रो की टीम टूट गई। और फिर मैट रिडल ने roman reigns को चैलेंज किया अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल टाइटल के लिए। स्मैकडाउन में इन दोनों का मैच हुआ और इस मैच में roman reigns ने मैट रिडल को हरा दिया और अपने अनडिस्प्यूटेड यूनिवर्सल टाइटल को बचा लिया। मैच खत्म होने के बाद roman reigns माइक पे आए और roman reigns ने कहा कि इस दुनिया में ऐसा कोई भी नहीं है जो कि मुझे हरा सके। मैंने wwe के सारे लॉकर रूम में सबको हराया है और अब ऐसा कोई भी नहीं बचा है जो कि मुझे हरा सके और मुझसे ये टाइटल छीन सके। roman reigns अपनी तारीफें कर रहे थे, लेकिन उसके बाद roman reigns को मिला एक जबरदस्त शॉक, क्योंकि वहां पर एक बार फिर से रिटर्न आ गए the peace incarnate Brock Lesnar. Brock Lesnar को देख के WWE fans, Paul Heyman, Roman Reigns तीनों शॉक हो गए। brock lesnar रिंग में आए। brock lesnar ने roman reigns से हाथ मिलाने की कोशिश की और सबको ऐसा लगा कि शायद brock lesnar भी roman reigns के साथ ज्वाइन होना चाहते हैं। roman reigns ने brock lesnar से हाथ मिलाने की कोशिश की और तभी brock lesnar ने roman reigns को उठा लिया और उन्हें दे दिया F5। और उसके बाद brock lesnar ने जिमी और जे उसोस को भी बहुत मारा और ये हो गया। एक बार फिर से रिटर्न आए roman reigns को अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल टाइटल के लिए चैलेंज करने के लिए। और उसके बाद फिर हुआ अनाउंसमेंट के summerslam 2022 में होगा last man standing match Roman Reigns और brock lesnar के बीच में, और ये मैच होगा अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल टाइटल के लिए, जहां एक तरफ brock lesnar का ये कहना था कि अब मैं वापस आ चुका हूं और अब मैं roman reigns को हराऊंगा और roman reigns से फाइनली ये दोनों टाइटल को जीत लूंगा। और वहीं दूसरी तरफ पॉल हेमन और roman reigns का ये कहना था कि अब वो brock lesnar को फाइनली हरा के अपनी जिंदगी से दफा कर देंगे और उसके बाद इस मैच में brock lesnar को हराने के बाद वो कभी भी brock lesnar के साथ फाइट नहीं करेंगे। roman reigns और brock lesnar का तो सेगमेंट चल ही रहा था, लेकिन उसी के बीच एक हुआ कमाल, और वो कमाल ये था कि austintheory बन गए mister money in the bank और austintheory ने यह कहा कि वो अपना money in the bank SummerSlam में कैश इन करेंगे। अब चाहे विनर brock lesnar बने या फिर roman reigns, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो वहां पर आएंगे और अपना money in the bank cash in करेंगे। किसी को भी ये भरोसा नहीं है कि austintheory brock lesnar और roman reigns के ऊपर अपना money in the bank cash in कर सकते हैं। roman reigns और brock lesnar दोनों ने austintheory की काफी बेइज्जती की, यहां तक दोनों ने austintheory को बहुत मारा भी। brock lesnar ने austintheory को F5 दिया तो roman reigns ने austintheory के ऊपर अटैक किया और जे और जिमी ऊसोस ने उन्हें डबल सुपर किक भी मारा। लेकिन अब देखना यह है कि क्या summerslam 2022 में roman reigns और brock lesnar के मैच में austintheory अपने बैक कैश इन करते हैं या नहीं। लेकिन इससे पहले मैं आपको यह बताता हूं कि summerslam में roman reigns और brock lesnar के मैच में क्या होगा। देखिए दोस्तों, मुझे ऐसा लगता है कि summerslam में roman reigns और brock lesnar के मैच में बहुत ज्यादा चांसेस यही है कि brock lesnar roman reigns को हरा के अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल टाइटल ले सकते हैं, क्योंकि roman reigns को कुछ टाइम की ब्रेक की जरूरत है और वो तब तक ब्रेक के लिए नहीं जा सकते हैं जब तक वो चैंपियन है। तो इसलिए summerslam में brock lesnar roman reigns को हरा के अनडिस्प्यूटेड यूनिवर्सल टाइटल ले सकते हैं और उसके बाद शायद पूरी ब्लडलाइन मिलके brock lesnar पर अटैक करके brock lesnar को इंजर्ड कर सकती है और फिर वहां पर austintheory आके अपना money in the bank cash in कर सकते हैं। ये summerslam के लिए एक शॉकिंग मोमेंट रहेगा जब austintheory brock lesnar के ऊपर पिन करवा के अनडिस्प्यूटेड wwe यूनिवर्सल चैंपियन बन जाएंगे। वैसे ये जरूरी नहीं है कि summerslam में ऐसा ही हो। summerslam में जितना हाइप पकड़ा जा रहा है कि austintheory अपना बैग को कैश इन करेंगे ही, शायद ये पॉसिबल ना हो और austintheory अपने बैग को कैश इन कर ही ना पाए और brock Lesnar undisputed WWE universal title के साथ summerslam को छोड़ के चले जाए। brock lesnar और roman reigns की दुश्मनी का ये Final Chapter है। उसके बाद काफी टाइम तक brock lesnar और roman reigns का कोई भी मैच हमें देखने को नहीं मिलेगा। तो आप लोग कमेंट में जरूर बताइए कि आप लोग क्या चाहते हैं कि summerslam में कौन जीते, roman reigns या brock lesnar। और आप लोगों को roman reigns और brock lesnar की पूरी दुश्मनी यानी 2015 से लेकर 2022 तक की कौन सी दुश्मनी सबसे ज्यादा अच्छी लगी है और कौन सा मैच आप लोगों के दिल को छू गया है। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही। Thank you and good bye.